Hello, good morning dear students and parents. Myself Kunal Chaudhary, science teacher from Sikar. Today we will start the chapter 3 of class 7th and today's topic will be from cocoon to silk. हमने प्रीवियस क्लासेस के अंदर देखा था कि silk है उसको कैसे ऑब्टेन करते हैं या सेरिकल्चर किसको कहते हैं और silk कितने टाइप की होती है। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं from, from cocoon to silk. For obtaining silk moth are reared and their cocoons are collected to get silk thread. या हम क्या करते हैं, silk ऑब्टेन करने के लिए जो ककून्स होते हैं उनको कलेक्ट करते हैं। ठीक है, कैसे करते हैं कि जो सिल्क मोथ है उसको हम पालते हैं, फिर उनसे जो cocoon हमें मिलते हैं उनको कलेक्ट करते हैं और कलेक्ट करके उनसे क्या बनाते हैं अपन, थ्रेड बनाते हैं। ठीक है, rearing, rearing silk worm. A female silk moth lay hundred of eggs at a time. अब जो फीमेल सिल्क वॉर्म है या सिल्क मोथ है वो क्या करती है, एक टाइम में कम से कम हंड्रेड एग्स देती है। The eggs are stored carefully, carefully on strip of cloth और paper and sold to silk worm farmers. अब इन एग्स को क्या है, बहुत ही केयरफुली क्या किया जाता है, स्टोर किया जाता है, किसमें, या तो कपड़े में, पेपर में, इनमें, और उसके बाद में फार्मर्स को इसको सेल कर दिया जाता है। The farmer keep eggs under hygiene condition and under suitable condition of temperature and humidity. यहाँ हम बात कर रहे हैं कि जो फार्मर होते हैं जो अंडे लेते हैं उनको क्या है, हाइजीन कंडीशन के अंदर और सुटेबल कंडीशन जिसकी हम बात करें टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी के अंदर उनको रखते हैं। The eggs are warm to a suitable temperature for the larva to hatch from eggs. यहाँ सुटेबल टेम्परेचर में जब वो एग हैच होता है तो वहाँ क्या होता है, उसका ग्रोथ होगी किसकी, लार्वे की। This is done when mulberry trees bear a fresh crop of leave. यहाँ पर ये किसके ऊपर किया जाता है, मलबेरी लीव पे, जो कि फ्रेश क्रॉप लीव होती है। The leave called cater the larva called caterpillar और सिल्क वॉर्म्स। वही लार्वा है वो कैटरपिलर होता है जो सिल्क वॉर्म होता है। Eat day and night and increase enormously In size. ये डे और नाइट में इतना खाता रहता है कि उससे क्या है, उसकी जो ग्रोथ है वो बहुत ही स्पीड से होती है। The larva are kept in clean bamboo trays along with freshly chopped mulberry leaf. Larva है उसको क्या है कि एक फ्रेशली चॉप्ड जो किसकी बैम्बू की ट्रे बनी होती है उसमें मलबेरी लीव है उनको काट के रखा जाता है। After 25 to 30 days the caterpillar stop eating and move to a tiny chamber of bamboo in the tray to spin cocoon. यहाँ लार्वा 25 से 30 दिन के बाद में क्या है, खाना बंद कर देता है और बैम्बू के अंदर क्या करता है, एक छोटा सा चैम्बर होता है उसके अंदर चला जाता है और क्या करता है, अपने चारों तरफ क्या बना लेता है, cocoon को कन्वर्ट कर ले कर लेता है। स्मॉल रेक्स ऑफ और twigs may be provided in the tray to which cocoon yet attached. The caterpillar or silkworm spin the cocoon inside which develop the silk moth. यहाँ क्या कर रहे हैं कि जो कैटरपिलर है, जिसको हम लार्वा जिसको हम कह रहे थे, वो कैटरपिलर क्या खाते खाते पच्चीस दिन बाद में स्टॉप करेगा, फिर एक चेम्बर में चले जाएगा और वहाँ पर अपने चारों तरफ क्या करेगा, cocoon का फॉर्मेशन कर लेगा। यानी सिल्क वॉर्म है वो किसका फॉर्म करेगा, silk का फॉर्मेशन करेगा। प्रोसेसिंग silk, हम silk की प्रोसेसिंग जानने से पहले हम देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। ये क्या होती है, फीमेल सिल्क वॉर्म होती है, यानी कि फीमेल सिल्क मोथ होती है, अंडे के साथ में यहाँ दिखाई दे रही है अपन को। अब इन अंडों को क्या है कि अपन किसको देंगे, फार्मर को देंगे। क्या देंगे, फार्मर को हम दे देंगे। फार्मर यहाँ से ले जाएगा, ले जाने के बाद में उनको कहाँ रखेगा, मलबेरी लीव्स पे रखेगा। मलबेरी एकदम ताज़ा मलबेरी जो छोटा पौधा उसके ऊपर रखेगा। अब यहाँ से रखने के बाद में ये क्या करेगा, इनको हैच करेगा अंडों को और मतलब एक अच्छी कंडीशन में उसको रखेगा जिसमें टेम्परेचर प्रेशर जिसकी हम बात करें, ह्यूमिडिटी वगैरह परफेक्ट हो, जो उसको हैच कर सके किसको, अंडे को। हैच करने के बाद में यहाँ पर ये जो कैटरपिलर दिख रहे हैं, ऐसे कैटरपिलर निकलेंगे वहाँ से। इनको मलबेरी लीव पे छोड़ा जाता है। अब मलबेरी लीव पे छोड़ने के बाद में ये दिन रात खाते हैं। खाने के लिए पच्चीस से तीस दिन तक ये खाते हैं। कितने, twenty five to thirty days ये खाते ही जाते हैं, खाते ही जाते हैं। उसके बाद में स्टॉप कर देते हैं। और एक ट्रे होती है बैम्बू की, इसके अंदर क्या होता है, टीनी पोर्स होते हैं। ये इनके अंदर क्या हो जाते हैं, एंटर कर जाते हैं। एंटर करने के बाद में क्या करते हैं, ये वहाँ पर cocoon का फॉर्मेशन करते हैं। अब जो cocoon है, cocoon का फॉर्मेशन करते हैं, जो cocoon होंगे वो ऐसे दिखेंगे अपन को।
ठीक है, अब इसके बारे में आगे जानते हैं। प्रोसेसिंग silk, cocoon यहाँ तक बन गया, अब silk प्रोसेसिंग हम जानते हैं। ठीक है, a pile of cocoons is used for obtaining silk fiber. The cocoon are kept under the sun or boiled or exposed to steam. यहाँ पर cocoon है उसको क्या किया जाता है, या तो डायरेक्ट सनलाइट में रखा जाएगा या उसको गर्म पानी में रखा जाएगा। The silk fibre separate out, अब silk फाइबर है वो सेपरेट आउट हो जाएगा, अलग हो जाएगा। The process of taking out thread from the cocoon for use a silk is called reeling is reeling the silk. अब रीलिंग का मतलब यहाँ है कि जो प्रोसेस होती है जैसे अपन थ्रेड बनाते हैं cocoon से, उसको रीलिंग the silk यानी रील बना लिया, उसका थ्रेड निकाल लिया वहाँ से, और जो अंदर जो उसके अंदर जो मोथ थी उसकी डेथ हो जाती है। ठीक है, reeling is done is special machine. अब जो रीलिंग होगी वो एक स्पेशल मशीन से होगी, which unwind the thread और fibre of silk from the cocoon. उसको बाद में cocoon से निकाला जाता है, यानी cocoon से उसको कलेक्ट किया जाता है। Silk fibre are then spun into silk thread. उसके बाद में उसको silk फाइबर है उसमें क्या होता है, silk थ्रेड है उसको कलेक्ट किया जाता है, which are woven into silk cloth by weavers. अब जो वीवर्स होते हैं, जो बुनकर होते हैं, वो उसके बाद में उससे क्या बनाते हैं, silk के कपड़े बनाते हैं। तो यहाँ हमने देखा कि इस चैप्टर के अंदर मेनली हमने क्या देखा था, silk ऑब्टेन करने के जो मेथड है वो देखा था, और silk के यूजेज है वो हमने देखे, टाइप ऑफ silk हमने देखे, और सिल्क मोथ है उसका साइकिल देखा हमने। अब डिस्कवरी की हम बात करें तो डिस्कवरी सबसे पहले हम बात कर रहे हैं यहाँ पे चाइना का नाम आता है कई बार कि चाइना है, चाइना के अंदर वर्ल्ड के अंदर सबसे ज़्यादा silk का क्या किया जाता है, प्रोडक्शन होता है। इंडिया भी लार्ज स्केल के ऊपर प्रोडक्शन करती है किसका, silk का। तो यहाँ हम देखते हैं कि इस चैप्टर के अंदर फाइबर्स में silk है उससे रिलेटेड क्वेश्चन है, वो अच्छा क्वेश्चन है और उसके बारे में हमने अच्छे से पढ़ भी लिया। और हम इस चैप्टर की अगर बात करें तो इस चैप्टर के जो टॉपिक्स हैं वो अपने डेली लाइफ से रिलेटेड टॉपिक हैं सारे के सारे। जैसे वूलन के बारे में है, यानी वूल हम किससे लेते हैं और उसका यूजेस क्या है, सोर्स ऑफ you वूल क्या है। silk की जिसकी हम बात करें, silk है, silk का सोर्स क्या है, उसके यूजेस क्या हैं और कौन-कौन से एनिमल से अपन वूल ले सकते हैं, यानी वूल है उसको हम आर्टिफिशियली भी बना सकते हैं और नेचुरली भी हम ऑब्टेन करते हैं। silk है, silk को हम आर्टिफिशियली भी बना सकते हैं और हम नेचुरली भी ऑब्टेन करते हैं। आर्टिफिशियल हम लेबोरेटरीज़ में बनाते हैं, एंड जैसे कि अपन वूल और अदर फाइबर बनाते हैं वैसे के वैसे ही अपन इसको इसको बनाते हैं silk को बनाते हैं। और इनके जो सोर्स हैं उनके बारे में भी हमने जाना। तो यहाँ पर हमने देखा कि कुछ इंडियन ब्रीड्स होती हैं सीप की, जिनके बारे में भी हमने देखा कि इंडियन ब्रीड है। तो कई बार पूछ रहे हैं write the example of a Indian breed of sheep, तो क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि इंडियन ब्रीड होता है वो जो सीप की, उनके नाम लिखो। अब जो आप सीप से वूल लेते हो उसके लिए जो स्टेप्स हैं उनको एक्सप्लेन करो, तो स्कोरिंग, शॉर्टिंग, शेयरिंग और मेकिंग फैब्रिक वगैरह, ये सारे प्रोसेस हमने यहाँ पर देखे इस चैप्टर के अंदर। I hope आपको ये अच्छे से समझ आया है, आप नोट भी कर रहे हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.